तो हेलो मेरे फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आप सबको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने चैनल को फास्ट Search Me Kaise Laye. अगर आपने एक चैनल बनाया है और या बहुत पहले ही बना रखा है और आपका चैनल सर्च में नहीं आ रहा है तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने चैनल को, जो नया चैनल है या आपने पहले बना रखा है, उसको Search Me Kaise Laye. तो चलिए फ्रेंड्स, वो भी फास्ट सर्च में। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने जिस मोबाइल से चैनल बनाया है या बना रखा है उस मोबाइल को ओपन कर लेना है और उसके बाद क्रोम ब्राउज़र में जाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, क्रोम ब्राउज़र ये रहा। क्रोम ब्राउज़र में जाना है, यहाँ पर क्लिक करना है। क्रोम ब्राउज़र में जैसे ही जाएंगे तब यहाँ आपको ये तीर का निशान दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट मोड पर ऑन कर लेना है। ये मैंने ऑन कर लिया है, इस पर क्लिक कर देना है तो ऑन हो जाएगा। मैंने ऑन कर लिया है। अब चलिए फ्रेंड्स, यहाँ यूट्यूब का एक ऑप्शन होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए, इस पर मैंने क्लिक किया तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेरेंस आपको दिखने को मिल जाएगा। फिर आपको इसे जूम करना है और देखिए यहाँ कॉर्नर पर आपके चैनल का लोगो आएगा। बिल्कुल यहाँ पर ये देखिए चैनल का लोगो आ रहा है। मैं और जूम करके दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, ये मेरा चैनल का लोगो है। ये देखिए यहाँ पर। अब, अब आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आएगा एक तीसरा ऑप्शन, इस तरह का इंटरफेरेंस आएगा। यहाँ आपके पास आएगा ये तीसरा option YouTube studio. YouTube studio पर डायरेक्टली आपको क्या कर लेना है, क्लिक कर लेना है। तो ये देखिए, मैं यूट्यूब स्टूडियो खोल रख खोल लिया है। अब देखिए यहाँ पर आपको मैंने जूम करके दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन रहेगा, यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है सेटिंग के ऑप्शन पर। ये मैंने क्लिक कर लिया। अब आपको यहाँ से सेकेंड ऑप्शन में जाना है, चैनल पर। चैनल पर आप आ गए, फिर कुछ इस प्रकार का इंटरफेरेंस आपके सामने आएगा। फिर जूम करके यहाँ आपको जाना है। ये देखिए यहाँ कीवर्ड्स लिखा हुआ है, कीवर्ड्स में आपको जाना है। तो इसमें आपको लिखना है, आप अपना चैनल का नाम लिखना है और उसको कई मतलब अलग-अलग तरीके से लिखना है। जैसे मेरा चैनल का नाम है A1 Creativity channel, तो उसको लिखना है A one creativity channel, A one creative channel, creativity channel A one और channel creativity A one, capital letter small letter full stop बीच में लगाना है। ऐसे कर करके आपको लिख देना है। जैसे मैं लिख के बता रहा हूँ, जैसे मेरा नाम, मेरे चैनल का नाम है A1 Creativity सेंटर, तो A1 Creativity channel, तो मैं लिख रहा हूँ A1 Creativity channel, मैंने लिख दिया A1 Creativity channel. फिर आपको यहाँ पर फिर से क्लिक कर देना है, फिर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर ये कीवर्ड आपका तैयार हो गया। फिर से मैं लिख रहा हूँ A one channel creativity, A one channel creativity, ये मैंने लिख दिया। फिर यहाँ पर क्लिक करना है, तो आपको ये ऐसे कर लेना है सेव। देखिए अब मैं लिख रहा हूँ A one, A one creative, A one creative, one creative मैंने लिख लिया A1 क्रिएटिव। फिर यहाँ पर क्लिक कर देना, तो आपका ये कीवर्ड भी तैयार हो गया। ये देखिए A one creative, A one creative channel है, A1 क्रिएटिव आपका मतलब इस नाम से भी सर्च किया जा सकता है ए वन, तो ए वन भी आपको लिख लेना है ए वन। फिर यहाँ पर क्लिक कर देना है, तो आपका पासवर्ड मतलब ये कीवर्ड तैयार हो जाएगा। फिर यहाँ पर वैसे ही आपको बहुत सारा इसमें लिख देना है, जैसे आपका चैनल का नाम है कुछ भी, अगर मेरा चैनल का नाम है A1 Creativity, तो वही मैंने बहुत तरीके से लिख दिया है, तो वही आपको लिख देना है। फिर यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, सेव इसे कर देना है। मैं सेव कर दिया। अब आपका चैनल फास्ट सर्च में आने लगेगा कुछ देर के बाद। तो आप ये ट्रिक को इस्तेमाल कीजिएगा और अपने चैनल को, जो नया आपने चैनल बनाया है उसको आप फास्ट सर्च में ला सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends, love you all friends.